हेलो दोस्तों, आज हमने आपके साथ शेयर किया है ना Holi special Gujiya की recipe. हमने ना तो इसे खोया से बनाया है, ना तो चीनी से, ना तो सूजी से, टोटली अलग तरीके से बनाया है। और ये ना खाने में बहुत ज़्यादा चटपटा एवं टेस्टी लगता है, बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान है। तो दोस्तों इसे जानने के लिए आखिर इसे सही तरीके से बनाया कैसे जाए तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, अगर मतलब चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए ना सबसे पहले आलू लेना होगा, उसे मैश करके लेना है। इस तरीके से हमने ले लिया है मैश करके। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पे हमने पैन को रख दिया है गर्म होने के लिए। जब गर्म हो जाए तो इसमें तेल को डाल दें, आप कोई भी तेल यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे ना तेल गर्म हो जाए, अदरक और मिर्ची को कूट के इसमें डाल देना है। अगर ये थोड़ा सा लाल हो जाए जब, फिर इसके बाद इसमें जीरे को भी डाल देना है, जीरा चटक जाए, इसे एक, एक मिनट तक ना ऐसे भून लें। फिर इसके बाद ना इसमें मसाले को भी ना इसी के साथ ऐड कर दें। यहाँ पे थोड़ा सा हमने हल्दी का पाउडर डाला है आधा चम्मच, और एक छोटा चम्मच मतलब सब्जी मसाला ऐड किया है। इन सभी मसाले को भी ना दो मिनट तक ऐसे भून लेंगे। तो जो मसालों में से ना कच्चापन लगता है तो वो, वो नहीं लगेगा कच्चा। फिर इसके बाद इसमें ना आलू को ऐड कर देना है। आलू को बढ़िया से मसालों में मिक्स करना है। और दोस्तों ना इसी के साथ इसमें नमक को भी ऐड कर दें ताकि अच्छे तरीके से ना मिक्स हो जाए नमक आलू में। फिर इसके बाद इसको ना बढ़िया से मिक्स करना है सभी मसाले एवं नमक को। इसी तरीके से यहाँ पे इसको ना फाइव मिनट के लिए इसी तरीके से भून लेते भून लेना है चलाते हुए अलट पलट करके। तो चलिए हम भून लेते हैं, फिर इसके बाद आपको दिखाते हैं। यहाँ पे हमने थोड़ी सी धनिया की पत्ती भी डाल दी है, अगर आपके पास हो तो डालें, वरना स्किप कर सकते हैं। तो बस इसी तरीके से हम यहाँ पे हमारे मसालों की भुनाई हो चुकी है। यहाँ पे हमने ना थोड़ा से मैदा लिया है, उसमें थोड़ा से तेल डाल दें और थोड़ा से अजवाइन डाल दें और थोड़ा से नमक डाल दें। नमक को डालने से ना थोड़ा सा चटपटा लगता है खाने में। तो फिर इसके बाद सभी चीज़ों को हाथ के द्वारा इस तरीके से मिक्स कर दें ताकि सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए। फिर इसको ना गर्म पानी से आपको गूंथना है, थोड़ा थोड़ा करके पानी को डालकर गूंथ लें। तो हम गूंथ लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। नॉर्मली जिस तरीके से रोटी के लिए आटा गूंथते हैं ना, बस उसी तरीके से इसको भी गूंथना है। तो यहाँ पे हमने गूंथ लिया है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको ना जिस तरह से पूरी के लिए छोटा छोटा लोई लेते हैं ना, बस उसी तरीके से लेना है। फिर इसको ना बेल लेना है, पूरी से थोड़ा सा बड़ा बेलें ताकि भरने में ना आसानी हो, वरना फटने लगेगा। तो यहाँ पे देखिए हम बेल लिए हैं, चलिए भर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने भरने वाला गुजिया जो होता है ना उसी को ले लिया है। इस पे ऐसे ही फैला लेना है। फिर इसके बाद अपने स्टफिंग को रख के पैक कर लेना है। आप लोगों ने तो बहुत ही बार गुजिया घर में बनाया होगा।
तो यहाँ पे ना इसके साइड में थोड़ा से मतलब पानी लगा देना है ताकि छोड़े ना चिपकाने पे, वरना आप तलेंगे ना तो छोड़ के भागने लगता है उसका जो लेयर होता है। तो बस इसी तरीके से ना आपको भी सारा गुजिया बना के पैक कर लेना है। तो इधर देखिए हमने एक बना लिया है, देखिए कितना अच्छे से भरा गया है, अच्छा भी लग रहा है। तो इसी तरीके से सारा बना लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख भी सकते हैं हमने सारा बना लिया। और यहाँ पे हमने तेल को ना पहले से ही डाल के रख दिया था गर्म होने के लिए। जब तेल गर्म हो जाए इसमें एक एक करके सभी अपने गुजिया को डाल देना है। दोस्तों इसे ना अभी नहीं पलटना है, चार से पाँच मिनट तक ना इसको ऐसे छोड़ देंगे नीचे की तरफ लाल होने के लिए। जब लाल हो जाएगा तभी पलटना है। तो यहाँ नीचे की तरफ हम जो हमारा गुजिया है ना लाल हो गया है, तो एक एक करके अपने सभी गुजिया को इसी तरीके से पलट दें, आराम से पलटें। आ, तो हमने यहाँ पे ना एक एक करके पलट लेते हैं। दोस्तों ना इसे अभी ऐसे छोड़ देंगे नीचे की तरफ पकने के लिए चार से पाँच मिनट तक। और बीच बीच में ना इसे अलट पलट के आपको पकाना है, ऐसा नहीं है एक बार डाल दिए पलट दिए तो हो गया, वरना नीचे से जल जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो बस इसे ना चेक करते रहें, अलट पलट के बनाते रहें। तो दोस्तों इधर आप लोग देख ही सकते हैं यहाँ पे हमारा जो गुजिया है हमने ना इसे अलट पलट के बनाया है। और दोस्तों ना इसे मतलब जो दोनों साइड हो जाए फिर इसको ना ऐसे तेल में खड़ा कर देना है ताकि नीचे की तरफ भी अच्छे से पक जाए। यहाँ पे आप लोग देख भी सकते हैं कितना ज्यादा अच्छा लग रहा है और गुजिया बनके तैयार भी हो चुकी है। तो बस इसी तरीके से आपको भी बनाना है। हम एक एक करके सभी को निकाल लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे जो गुजिया बनके रेडी है, तो चलिए आपको ना दिखाते हैं। तो एक हम लेते हैं गुजिया और आपको ना इसे खोल के दिखाते हैं। इधर आप लोग देख सकते हैं कितने अच्छे से स्टफिंग फैला है और किसी भी समोसा से ना खाने में कम नहीं लगता, बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो दोस्तों अगर आप सबको ना आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलेंगे इसी तरह नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।